राजस्थान की सियासत में सत्ता और संगठन में मचे घमासान को भले ही कांग्रेस पार्टी के दिग्गज सब कुछ सामान्य बता रहे हों, लेकिन अंदर खाने मची रार अब सबके सामने आ गई है। मामला पार्टी के हाईकमान के दरबार में पहुंच चुका है और इसको लेकर सचिन पायलट खुद समर्थकों के साथ और उनके पीछे पीछे राजस्थान कांग्रेस के अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा भी दिल्ली दरबार में पहुंच चुके हैं। ऐसे में जो बात निकलकर सामने आ रही है वो ये है कि एक बार फिर से राजस्थान में कैबिनेट का विस्तार और संगठन में फेरबदल हो सकता है। इस बारे में वरिष्ठ पत्रकार श्याम सुंदर शर्मा कहते हैं।
सचिन पायलट और मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के बीच में दस महीने से मंत्रिमंडल का विस्तार और राजनीतिक नियुक्तियां के साथ संगठन में बदलाव की बातों को लेकर के जो उलझन बनी हुई थी, क्या वह समाप्त होने का समय आ गया है? जिस प्रकार से पिछले तीन दिन से राजनीतिक गतिविधियां बढ़ी है, उसको लेकर सचिन पायलट ने भी केंद्रीय और अखबारों को जिस प्रकार से इंटरव्यू देकर के यह जताने का प्रयास किया कि जब पंजाब को संतुष्ट किया जा सकता है, पंजाब के लोगों को, तो राजस्थान में दस महीने से जो कमेटी बनी थी उसका परिणाम आ क्यों नहीं रहा है सामने। जिस प्रकार से जतिन का भाजपा में चला जाना से हाईकमान के ऊपर दबाव बनने की स्थिति बनी है। यही भंवर सिंह भंवर जितेंद्र ने जो बयान दिया है कल कि सचिन से जो वादे हाईकमान ने किए वो पूरे होने चाहिए, लेकिन उन्होंने ये कह भी कह भी स्पष्ट कर दिया कि मुख्यमंत्री का बदलाव नहीं होगा, वो इसमें कोई बात नहीं है। तो ये बात भी सही है कि सचिन पायलट को केंद्र की राजनीति में सक्रियता दिखाई जाएगी, उन्हें महासचिव का पद या जिम्मेदारी दी जा सकती है, क्योंकि यू पी का चुनाव और पंजाब का चुनाव सहित पांच राज्यों के चुनाव जब होंगे तो उनकी अहम भूमिका रहेगी। क्योंकि जब आप देखिएगा कि वो गए थे आसाम में भी प्रचार करने गए थे, तो ऐसी स्थिति में उनको युवा और जिस प्रकार से प्रचार प्रसार में अहमियत पार्टी देती है तो आने वाले समय में भी उनको अहमियत बनाए रखेगी। लेकिन सचिन पायलट का जब ये कह देना कि मैं राजस्थान छोड़ के नहीं जाऊंगा, राजस्थान में सक्रिय रहूंगा, क्योंकि वो विधायक है, उस नाते से वो सक्रिय रह सकते हैं और रहेंगे, ये बात भी सही है। तो आप आप मंत्रिमंडल में किन लोगों को हटाया जाएगा और किन लोगों को लिया जाएगा, बहुत बड़ी पेचीदगी यहाँ सामने खड़ी हुई है। क्योंकि अशोक गहलोत कहते हैं कि मेरे जब मुझे ज़रूरत थी तो बी एस पी के लोग कांग्रेस में शामिल हुए थे, निर्दलीय मेरे साथ आए थे और उनके लोगों को मैं संतुष्ट नहीं करूंगा तो आने वाले समय में चुनौती भी बनेगी। तो ये बात भी सही है कि वो ये रखते हुए वो ये भी कहने का प्रयास करते हैं कि सचिन पायलट के लोगों को लिया तो जाए लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो ये बात भी है कि जिस प्रकार से रमेश मीणा को हटाया जाना हटाया गया था, इसके अलावा विश्वेंद्र सिंह को हटाया गया था और खुद सचिन पायलट को, तीन तो उनके लोग हटे थे और उनके खाते में बहुत सारे लोग बने थे।
अब वो सचिन का समर्थन नहीं करते हैं, तो इसमें उनको हटाया जाएगा या उनको मुख्यमंत्री के कोटे से रखा जाएगा, ये बहुत बड़ी चीज़ें सामने आएगी आपके सामने। देखिए, प्रमोद भाया जैन को हटाए जाने की स्थिति नहीं बन रही है, जबकि उनके ऊपर भरत सिंह ने आरोप लगाए हैं, सुखराम विश्नोई पर आरोप लगे हैं। अब मैं मान के चलता हूं कि प्रमोद भाया के पास दो और विधायक हैं और वो विधायक एस सी और सहरिया जाति के, वो जनजाति के हैं, तो उनको हटाए जाने से वो दोनों विधायक नाराज हो जाएंगे, तो इसलिए उनको संतुष्ट रखने के लिए हो सकता है खान विभाग से हटा दिया जाए, दूसरा विभाग दे दिया जाए, तो उनको रखा जाना संभव लगता है मुझे उनको ज़्यादा। लेकिन यहाँ पर ये बात भी सही है, छः या सात लोगों को हटाए जाने की की सूचना भी है। उसके अंदर प्रदेश अध्यक्ष जो अभी बने हैं गोविंद सिंह डोटासरा, उनको तो हटाया जाएगा क्योंकि वो शिक्षा राज्य मंत्री है, राज्य मंत्री की दर्जा कम होता है और वो क्योंकि प्रदेश अध्यक्ष होने के नाते उनको कामकाज में सहूलियत हो और पूर्णकालीन अध्यक्ष बनाया जाए तो उनको अध्यक्ष बनाया जाएगा। और इसके अलावा उदय आजना के ऊपर आरोप लगे थे, उनको भी हटाए जाने की बात हो रही है। अर्जुन बामनिया को हटाया जा सकता है, भजनलाल जाटव को हटाया जा सकता है, राजेंद्र यादव को हटाया जा सकता है। अब यहाँ पर यह बात आती है कि क्या प्रताप सिंह खाचरियावास को मौजूदा स्थिति में रखा जाएगा, क्योंकि वो न्यूसेंस कर सकते हैं, इसलिए उनको मंत्रिमंडल से नहीं हटाया जा सकता। तो ये बात भी राजपूतों को भंवर सिंह भंवर सिंह भाटी हैं, उनको भी रखा जाएगा। तो नए राजपूत को लाए जाने के लिए किस प्रकार से स्थान दिया जाए, क्या कुछ किया जाए, तो एक बहुत बड़ा, और ये बात सही है कि बहुत सारे सफूके छोड़े जाते हैं, राजपूत ज़्यादा है और मंत्रिमंडल में जगह कम है। तो ये बात भी सही है कि सचिन पायलट चाहेंगे कि दीपेंद्र सिंह शेखावत को रख लाया जाए, क्योंकि कुछ लोग ऐसे होंगे जो कि उनके साथ भी दें और प्रभावी ढंग से सरकार में कामकाज भी देख सकें।
ETV Bharat के लिए जयपुर से अजीत सिंह शेखावत की रिपोर्ट।